दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप भी ICICI bank से personal loan लेना चाहते हैं तो जान लीजिए कितना प्रतिशत interest rate लगेगा, कितने का लोन मिलेगा, उस लोन को चुकाने के लिए कितना समय आपको मिलेगा, साथ ही साथ आपका सिविल स्कोर कितना होना चाहिए ICICI से personal loan लेने के लिए, साथ ही साथ इस लोन को लेने के लिए आपके पास कौन कौन से दस्तावेज होने चाहिए, यानी सारा डिटेल इसी वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं मैं आ चुका हूं bankbazaar.com के वेबसाइट पे। इसी वेबसाइट के माध्यम से मैं आपको सारा डिटेल बताऊंगा। सबसे पहले बात करें कि आखिर कितना प्रतिशत interest rate पे ICICI personal loan हमें देता है। तो दोस्तों देख सकते हैं पहले ही नंबर पे यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको नीचे करता हूँ थोड़ा सा, यहाँ पे देख सकते हैं interest rate है, यानी interest rate की बात करें तो देख सकते हैं 10.80 से लेके 16.15% के बीच में ही आपका interest rate रहेगा। वहीं बात करें लोन processing fee का तो 2% लगेगा। कहीं से भी आप लोन ले आपको processing Fee देना ही पड़ेगा, चाहे वो बैंक से ले, ऑनलाइन ले, ऑफलाइन ले। उसके बाद बात करें, जैसे मान लीजिए आप लोन ले लेते हैं तो आपको कितना समय मिलेगा इस लोन को चुकाने का, तो 12 से 72 महीने तक टाइम मिल जाता है, जो कि अच्छा खासा टाइम है। वही बात करें लोन कितने तक ले सकते हैं, तो आप 50 लाख रुपए तक लोन यहाँ से ले सकते हैं। वही बात करें यहाँ पे सिविल स्कोर का, तो 700 से ज़्यादा आपका यहाँ पे सिविल स्कोर होना चाहिए, तभी आपको यहाँ पे लोन मिलेगा। वहीं बात करें यहाँ पे लोएस्ट EMI का, तो महीने में कम से कम आप 1878 रुपये का EMI भी बना सकते हैं। वहीं बात करें यहाँ पे इनकम का कि आखिर किस किस को लोन देता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का, तो कम से कम महीने में आप 30,000 रुपये कमाने वाले व्यक्ति होने चाहिए। आपको पता होगा कि लोन उसी व्यक्ति को लोन देता है, यानी बैंक उसी व्यक्ति को लोन देता है जो कुछ कमाता है। जो कुछ नहीं कमाता उसको लोन कभी नहीं देता बैंक। इसीलिए क्योंकि जैसे मान लीजिए आपको बैंक ने लोन दे दिया, आप उसका पैसा चुकाएंगे कैसे? आप भी किसी को उधार तभी देंगे अगर कोई बंदा काम करता है तभी, क्योंकि आपका पैसा चुकाएगा वो कैसे? इसीलिए बैंक भी जब तक आप कमाते नहीं आपको लोन नहीं देगा। इसलिए मंथली 30,000 रुपये कमाने वाला व्यक्ति होना चाहिए। अगर आपको कम कमाने वाले व्यक्ति, जैसे मान लीजिए आपकी सैलरी कम है 10,000 12,000, उस फिर भी आपको लोन चाहिए तो उस पर और भी वीडियो मैंने बना रखा है, उस वीडियो को देख लीजिए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको सारा डिटेल पता चल गया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताइए। अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching.